हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग इस लेसन में देख रहे हैं nuclear energy program, नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम। नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम से संबंधित जो है क्वेश्चन बीपीएससी काफ़ी आजकल लगातार पूछ रही है। लास्ट देखेंगे 2012, 16, 18, 60 बासठ का जो मेंस हुआ था उसमें भी क्वेश्चन पूछा था, और उसके बाद में सिक्सटी थर्ड का मेंस था उसमें भी ये न्यूक्लियर एनर्जी से क्वेश्चन पूछा था। न्यूक्लियर एनर्जी काफ़ी महत्वपूर्ण होता जा रहा है। तो न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में हम लोग बहुत सारे डायमेंशंस को कवर करेंगे और इस पर क्वेश्चन जो है उसको कैसे सॉल्व करेंगे उसको हम लोग बाद में देखेंगे। तो अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन अगर हम लोग देख लें तो पहला क्वेश्चन देख लें जो कि बहुत पहले आया था, संतानवे में आया था। भारत के नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम की विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन कीजिए, मतलब डिफरेंट स्टेजेस की बात किया जा रहा है। फिर है भारतीय परमाणु सिद्धांत पर एक निबंध लिखें। दूसरा देखें न्यूक्लियर ईंधन शक्ति पे संक्षिप्त नोट लिखें। अगला क्वेश्चन देखिए वो है नाभिकीय ऊर्जा है क्या और क्या नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र भारतीय ऊर्जा संकट की समस्या को सुलझा सकता है। उसके बाद 2012 का क्वेश्चन देखें तो फुकुशिमा परमाणु आपदा ने परमाणु तकनीक के खतरों पर दुनिया का ध्यान केंद्रित कर दिया है। भारत की बढ़ती ऊर्जा आवश्यकताओं को देखते हुए इस रास्ते को त्याग देने क्या भारत के लिए उपयुक्त होगा? क्या हमारी ऊर्जा की जरूरतों को वैकल्पिक स्रोतों से पूरी की जा सकती है? व्याख्या कीजिए। मतलब इससे अभी तक जो क्वेश्चन अभी जो रेगुलर इधर क्वेश्चन पूछ रहा है वही पूछ रहा है कि क्या न्यूक्लियर एनर्जी में इंडिया का और भी कदम बढ़ाना चाहिए, जबकि इसको पता है कि न्यूक्लियर एनर्जी जो है ये बहुत बड़ा एक खतरा का भी कारण बन सकता है और ये परमाणु तकनीक जो है ये दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। इसके बावजूद क्या इंडिया को इसमें बढ़ना चाहिए? क्या ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए यही एक अच्छा उपाय है? इन सारी चीज़ों के बारे में, इन सारी चीज़ों से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो हम लोग nuclear energy program को पूरी तरह से हम लोग समझते हैं, उसके अनुसार क्वेश्चन आपको जिस प्रकार आएगा उस अनुसार आप क्वेश्चन का आंसर देते चले आएंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का मतलब क्या हो गया? सबसे पहले तो न्यूक्लियर का मतलब क्या हो गया? न्यूक्लियर का मतलब हो गया कोई भी एटम है उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, उसके आउटर जो ऑर्बिट है बाहर में होता है इलेक्ट्रॉन, और इस प्रकार ये रोटेशन करते रहता है, घूमते रहता है। ये हो गया न्यूक्लियस। एक एटम का न्यूक्लियस दूसरे एटम का न्यूक्लियस, ठीक है, ये दोनों के बीच में कुछ इंटरेक्शन होता है। इसी इंटरेक्शन के दौरान ये दोनों न्यूक्लियस आपस में किसी प्रकार का रिएक्शन करते हैं और उस रिएक्शन के दौरान काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा निकलता है और उस ऊर्जा को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। वही हो गया हमारा नाभिकीय ऊर्जा, न्यूक्लियर एनर्जी।
एक और इसमें मैं टर्म आपको समझा दूं, science and technology. साइंस क्या होता है? साइंस एक ऐसा चीज़ है जिसको साइंस एक स्टडी है। किस प्रकार की स्टडी है? एक सिस्टमेटिक स्टडी है। मतलब कुछ भी एक्टिविटी होता है उसको हम लोग सिस्टमेटिक जब स्टडी करते हैं तो जिसमें हम लोग जो स्टडी करने का तरीका है उसी को साइंस कहा जाता है। और टेक्नोलॉजी क्या है? जो स्टडी की है, जो साइंस का जो एप्लीकेशन हुआ, किस लिए साइंस का एप्लीकेशन हुआ कि हमारे लाइफ के जो समस्याएं हैं उसको दूर कर सकें, लाइफ को और ज़्यादा आसान बना सकें, तो उसके लिए जो इस्तेमाल किया जाता है वो हो जाता है तकनीक। तो ये बेसिकली साइंस और टेक्नोलॉजी का डिफरेंसेज है, डिफिनीशन है। तो सबसे पहले समझते हैं न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है क्या। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है ऐसा टेक्नोलॉजी जो कि एटॉमिक न्यूक्लियाई का जो न्यूक्लियस है, एटॉमिक न्यूक्लियस के बीच का रिएक्शन को बतलाता है और इस रिएक्शन के दौरान काफ़ी मात्रा में एनर्जी जनरेट होता है। ये एप्लीकेशन होता है स्मोक डिटेक्टर से लेके न्यूक्लियर रिएक्टर तक काम करता है और गन साइट से लेके न्यूक्लियर वेपन तक के काम करता है। मतलब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है स्मोक डिटेक्टर जो कि धुआं उसको पहचानने के लिए वहाँ से लेके न्यूक्लियर रिएक्टर तक का ये इसका इस्तेमाल होता है और गन साइट से लेके न्यूक्लियर वेपन तक, मतलब गन से लेके न्यूक्लियर वेपन तक का इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये हो गया हमारा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी। अब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बारे में आपको जाने तो स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियर एटम, जो न्यूक्लियर एटम का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें जो न्यूक्लियर रिएक्शन होता है उसी न्यूक्लियर रिएक्शन के दौरान एनर्जी क्रिएट करता है, उसी को कहते हैं न्यूक्लियर एनर्जी या फिर कहें तो एटॉमिक एनर्जी, नाभिकीय ऊर्जा या फिर जो परमाणु ऊर्जा कहते हैं। nuclear energy जो है प्रोड्यूस होता है दो तरीका से, एक होता है नेचुरली और एक होता है मैन मेड ऑपरेशन के द्वारा। नेचुरली, नेचुरली का मतलब क्या हो गया, जिसमें कि ह्यूमन कुछ नहीं करता है, वो एनर्जी जनरेट होता है, निकलता है। कैसे होता है नेचुरली? बहुत जगह देखेंगे कि न्यूक्लियर एनर्जी जो है नेचुरली प्रोड्यूस होता है, जैसे कि सूर्य। सूर्य में क्या है, सूर्य में हम लोग जानते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, मतलब वहाँ पे हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल्स है, हाइड्रोजन का जो एटम्स है, न्यूक्लियस है, वो मिलके हीलियम का न्यूक्लियस का निर्माण करता है। तो सन में जो है वो नेचुरली होता है, जो रिएक्शन होता है न्यूक्लियर एनर्जी वहाँ पे नेचुरली प्रोड्यूस होते हैं। उसी प्रकार और भी अदर जो स्टार्स हैं, जो भी तारे हैं, उन सारी जगह में हीट और लाइट जो न्यूक्लियर न्यूक्लियस रिएक्शन के दौरान जनरेट होते हैं। तो ये हो गया नेचुरली। नेचुरली का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हो गया स्टार्स, उसमें एक सन भी स्टार है। दूसरा देखें, दूसरा है मैन मेड। तो न्यूक्लियर एनर्जी को हम लोग मैन मेड कैसे निकालते हैं, उसके लिए हम लोग मशीन बनाते हैं जिसको कहा जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर। अब न्यूक्लियर रिएक्टर क्या है, nuclear power प्लांट बनता है और इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है और इलेक्ट्रिसिटी जो है सिटी में भेजा जाता है। तो मैन मेड न्यूक्लियर, जो इंसानों के द्वारा जो न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया जाता है, न्यूक्लियर रिएक्शन कराया जाता है, वो एटॉमिक बम भी इसी का एक रूप है जिसमें कि मैन मेड होता है, मतलब उसको इंसान जो है न्यूक्लियस रिएक्शन को करवाते हैं।
तो नेचुरली नेचुरल जो न्यूक्लियर रिएक्शन हो गया, नाभिकीय प्रतिक्रिया अभिक्रिया हो गया, वो सूर्य में देखा जा सकता है, स्टार में देखा देखा जा सकता है, जहाँ पे हीट और लाइट निकलते रहते हैं, वो होते हैं न्यूक्लियर रिएक्शन के द्वारा। मैन मेड में हो गया, जैसे कि हम लोग न्यूक्लियर बम बनाते हैं, एटॉमिक बम बनाते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर बनाते हैं, तो इन सारी जगह पे इसको इस्तेमाल होता है। तो ये हो गया न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का ये बेसिक आपका जो है ये इंट्रोडक्शन हो गया, बेसिक जो हम लोग इतना चीज़ों को आप समझ सकते हैं। जब भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ बात करें तो इतना आपको आइडिया होना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं कि एनर्जी जो है किस प्रकार निकलती है। एनर्जी हम लोग बात करते हैं चेन रिएक्शन में। हम लोग बात करें न्यूक्लियर रिएक्टर का। सन का जो एनर्जी है उसको हम लोग जानते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, उसको भी हम लोग आगे देख लेते हैं। लेकिन अभी हम लोग बात कर रहे हैं न्यूक्लियर फिशन, टूटता है, नाभिकीय विखंडन, और उस टूटने के दौरान जो एनर्जी निकलता है, एक चेन रिएक्शन, एक श्रृंखलाबद्ध अभिक्रिया कैसे होता है उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे फ्यूल के रूप में यूरेनियम 235, यूरेनियम 235 का इस्तेमाल किया जाता है। अगर यूरेनियम 235 नहीं है, 238 है, तो उसको इनरिच किया जाता है 235 में, ताकि इनरिच का मतलब क्या हो गया, ज़्यादा उसमें यूरेनियम कंटेंट हो गया। तो इसमें है कि यूरेनियम 235 है, ये प्रिंसिपल, ये मुख्य एलिमेंट के रूप में रहता है न्यूक्लियर रिएक्टर में, ये मुख्य फ्यूल है और एटॉमिक बम में भी। जब कोई न्यूट्रॉन, जब कोई न्यूट्रॉन, यहाँ अगर नीचे का अगर आप इसको देखेंगे पिक्चर, तो जब कोई न्यूट्रॉन इस यूरेनियम 92 235, 92 होता है एटॉमिक नंबर और 235 होता है एटॉमिक मास, तो जब इस पर एक्ट करता है, इस पर जब अटैक होता है, स्ट्राइक करता है, तब यहाँ पे जो है पहले ये न्यूट्रॉन जो एब्जॉर्ब कर देता है। एब्जॉर्ब करने के बाद में तीन न्यूट्रॉन यहाँ से जनरेट होता है और ये दो भाग में टूट जाता है, क्रिप्टन और बेरियम और क्रिप्टन में। यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे तीन न्यूट्रॉन निकल रहा है, एक तो न्यूट्रॉन जो एब्जॉर्ब किया वो हो गया, लेकिन दो एक्स्ट्रा, दो एडिशनल न्यूट्रॉन निकल रहा है, और ये जो न्यूट्रॉन निकल रहा है ये दूसरे फिर यूरेनियम 235 या दूसरे यूरेनियम 235 पे, जिससे एक न्यूट्रॉन यहाँ से निकला, इस 235 पे इस पर अटैक किया, यहाँ भी दो भाग में तोड़ दिया। एक और न्यूट्रॉन है, इसको ये भी अटैक किया, इसको भी तोड़ दिया। तो इस प्रकार जो है एक से हो गया तीन, तीन से हो गया सत्ताईस, यानी तीन से तीन तीन निकल गया। तो इसी प्रकार जो है तीन तीन सॉरी नौ हो जाएगा। तो यहाँ पे इसी प्रकार के श्रृंखलाबद्ध रूप से काम करता है। तो पहला न्यूट्रॉन अटैक किया यूरेनियम 235 पे, जो कि फ्यूल है, वहाँ से यूरेनियम 235 टूटा। उस दौरान, टूटने के दौरान यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में एनर्जी निकलता है और उसके बाद में तीन न्यूट्रॉन यहाँ से निकलते हैं। तो एक न्यूट्रॉन जो है दूसरी जगह अटैक करता है, दूसरा न्यूट्रॉन दूसरे जगह और तीसरा तीसरे जगह, तो तीनों अटैक करता है। फिर जो आगे जो यूरेनियम 235 टूटा, यहाँ से भी निकलेगा तीन न्यूट्रॉन। तो इस प्रकार जो है तीन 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 करके बढ़ते चला जाता है। तो यही हो गया हमारा चेन रिएक्शन, श्रृंखलाबद्ध रिएक्शन। और इसकी वजह से क्या होता है, यूरेनियम 235, 235 जो है फ्यूल के रूप में इस्तेमाल होता है और इसे 236 क्रिएट होता है और 236 जो है अनस्टेबल होता है और इसी को न्यूक्लियर फ्यूजन में इस्तेमाल होता है। तो ये तो बहुत ज़्यादा हो गया। इसको आप सिंपल इस अगर आप nuclear energy के बारे में बताते हैं तो अगर इस चीज़ को भी अगर आप इतना रिएक्शन भी लिख देते हैं तो आपका आंसर काफ़ी सफिशिएंट हो जाएगा। यूरेनियम 235 उस पर एक न्यूट्रॉन ऐड होता है, रिएक्शन करता है तो दो न्यूट्रॉन एक्स्ट्रा निकलता है और 92 क्रिप्टन और एक सौ इकतालीस बेरियम और उसके साथ साथ एनर्जी निकलता है और ये 236 ये फॉर्म करता है। इधर भी 235 था, एक हो गया 236 और इधर हो गया 236, बैलेंस्ड हो गया रिएक्शन। तो इस प्रकार कर सकते हैं कि चेन रिएक्शन काम करता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि न्यूक्लियर रिएक्शन जो होता है दो प्रकार के हम लोग बात किए। एक होता है न्यूक्लियर फिशन जिसको हम लोग कहते हैं नाभिकीय विखंडन, और दूसरा होता है न्यूक्लियर फ्यूजन जिसको हम कहते हैं नाभिकीय संलयन। नाभिकीय विखंडन की बात करें, विखंडन का मतलब ही हो गया कि यहाँ पे नाभिक जो है टूट रहा है, न्यूक्लियस टूट रहा है। तो न्यूक्लियर फ्यूजन फिशन में क्या होता है नाभिकीय विखंडन में कि कोई भी न्यूक्लियाई है, कोई भी एटम का जो नाभिक है उसमें स्प्लिट होता है, वो नाभिक टूटता है और टूटने के दौरान जो है काफ़ी मात्रा में एनर्जी रिलीज करता है और इसको इस्तेमाल किया जाता है एटॉम बम में, न्यूक्लियर रिएक्टर में। ये दोनों जगह पे न्यूक्लियर फिशन यानी नाभिकीय विखंडन के दौरान ऊर्जा को निकाला जाता है। कहाँ पे? एटॉम बम में और न्यूक्लियर रिएक्टर में। यूरेनियम न्यूक्लियाई जो है बहुत आसानी से स्प्लिट हो जाता है जब उस पर न्यूट्रॉन उस पर अटैक करता है और इस वजह से काफ़ी मात्रा में ऊर्जा निकलता है। ये हो गया नाभिकीय विखंडन। दूसरा देखिए नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन में क्या हो गया कि यहाँ पे न्यूक्लियाई ऑफ एटम्स, एटम्स के डिफरेंट डिफरेंट एटम्स का जो न्यूक्लियस है वो आपस में मिलते हैं, फ्यूज कर जाते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं और इसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा एनर्जी निकलता है। अभी जो जुड़ते कब है, वहाँ पे वेरी हॉट कंडीशन, काफ़ी गर्म कंडीशन होता है, वहाँ पे ये दोनों न्यूक्लियस जो है आपस में जुड़ जाते हैं। जैसे कि सिंपल उदाहरण आप सन को देख सकते हैं, वहाँ पे एक हाइड्रोजन न्यूक्लियाई दूसरे हाइड्रोजन न्यूक्लियाई से फ्यूज करता है, फ्यूज करने के बाद में वो बना देता है हीलियम। इस रिएक्शन को अगर समझेंगे तो one H one plus one H one two H E four बना देता है, one H sorry one H two one H two, यहाँ पे हो जाता है two H E four, helium का निर्माण करता है। तो ये सिंपल रिएक्शन हो गया। इसको हम लोग यहाँ पे देखें, फ्यूजन की बात करें नाभिकीय संलयन, यहाँ पे हम लोग क्या बोले one H two one H two, यहाँ पे ड्यूट्रियम ट्रिटियम, यहाँ से यहाँ पर रिएक्शन करता है तो यहाँ पे यानी दो न्यूक्लियस फ्यूज करता है, काफ़ी मात्रा में एनर्जी निकला, उसके बाद में हीलियम का निर्माण हुआ और न्यूट्रॉन हुआ और उसके साथ साथ एनर्जी निकला। तो इस चीज़ को आप समझ सकते हैं। फिशन में क्या हो गया, फिशन में नाभिकीय टूट रहा है, यहाँ पे न्यूट्रॉन अटैक किया किस पे, जो न्यूक्लियाई ऑब्जेक्टिव हो गया यूरेनियम 235 होता है जनरली, उसके बाद में वहाँ से न्यूट्रॉन भी निकला और एलिमेंट भी दो भाग में टूट गया और फिर जो न्यूट्रॉन यहाँ से निकला फिर वो दोबारा इस पर अटैक करेगा। इस प्रकार ये फ्यूल जो है धीरे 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 कंज्यूम होता चला जाएगा, धीरे धीरे खर्च होगा। तो ये हो गया टाइप ऑफ न्यूक्लियर रिएक्शन। दो रिएक्शन ध्यान रखिएगा, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन।
आगे देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उसमें कौन-कौन से मुख्य कंपोनेंट होते हैं। तो कंपोनेंट्स को आप ध्यान रख लीजिए, एक सिंपल है, बहुत ज़्यादा ये डिफिकल्ट नहीं है कंपोनेंट का, आप कुछ-कुछ चीज़ को आप ध्यान रख सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर ही रिएक्टर बनता है। रिएक्टर क्या है? रिएक्टर एक ऐसा जगह है जहाँ पे कि न्यूक्लियस जो रिएक्शन है उसको करवाया जाता है, तो वो हो गया न्यूक्लियर रिएक्टर। यानी न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूक्लियर रिएक्शन करवाया जाता है। इसका सबसे पहला जो है, जो ज़रूरत की चीज़ है वो है फ्यूल। फ्यूल, फ्यूल में क्या होता है? यूरेनियम ऑक्साइड होता है, ठीक है, उसको रॉड के रूप में, पेलेट के रूप में उसको अरेंज किया जाता है, ठीक है, तो वो हो गया फ्यूल। दूसरा हो गया मॉडरेटर। मॉडरेटर मतलब हो गया कि जो न्यूट्रॉन रिलीज होता है, अब जैसा कि हम लोग चेन रिएक्शन में देख रहे हैं कि एक न्यूट्रॉन जब यूरेनियम पर अटैक करता है तो वहाँ से तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं, इसी तरह से न्यूट्रॉन की संख्या बढ़ती चली जाती है। अब न्यूट्रॉन जितना बढ़ेगी उतना ज़्यादा रिएक्शन तेज होगा, तो उस रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए मॉडरेटर का इस्तेमाल किया जाता है। मॉडरेटर क्या करता है कि जो न्यूट्रॉन रिलीज हुआ है उसका स्पीड स्लो कर देता है, उसका जो रिलीजिंग जो है उसको स्लो कर देता है और इस वजह से न्यूट्रॉन जो है कंट्रोल हो जाता है। इसमें इस्तेमाल किया जाता है मॉडरेटर के रूप में हेवी वाटर को इस्तेमाल किया जाता है और ग्रेफाइट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये दोनों जो है न्यूट्रॉन जो एडिशनल न्यूट्रॉन है उसको कंट्रोल करता है, उसकी स्पीड को। तीसरा हो गया कंट्रोल रॉड। कंट्रोल रॉड क्या हो गया कि यहाँ पे ऐसे एलिमेंट का इस्तेमाल किया जाता है जो एडिशनल न्यूट्रॉन है, जो हमारे काम का न्यूट्रॉन नहीं है और जो रिएक्शन को बहुत तेज कर रहा है, उन सारे जो एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन है उसको एब्जॉर्ब कर ले, उसको अवशोषित कर ले। जैसे कि कौन सा ऐसे कंट्रोल रॉड में इस्तेमाल होता है, कैडमियम, बोरॉन, ये सारी चीज़ को एलिमेंट को इस्तेमाल किया जाता है, ये सारे मेटल को इस्तेमाल, मटेरियल को इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो न्यूट्रॉन को कंट्रोल किया सकते उसको रोका जा सके। अगला आता है कूलेंट। कूलेंट क्या होता है? एक लिक्विड या गैस के रूप में है जो कि अंदर में कोर सेक्शन में वो सर्कुलेट करता रहता है, घूमते रहता है। ये किस लिए घूमते रहता है कि जो अंदर में रिएक्शन होता है उसके दौरान जो एनर्जी अंदर में जो काफ़ी ज़्यादा डेवलप होता है उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको रोकने के लिए, मतलब एनर्जी को ट्रांसफ़र करने के लिए। एनर्जी ट्रांसफ़र का मतलब क्या हो गया कि जो गर्म है उसको एनर्जी ट्रांसफ़र करते हैं, मतलब जो गर्म है उसको ठंडा रखने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इसको हिंदी में शीतलक कहते हैं। तो कूलेंट को इस्तेमाल किया जाता है जिसमें कि लिक्विड गैस और लिक्विड या गैस के रूप में होता है। इसमें लाइट वाटर रिएक्टर में जो है मॉडरेटर के रूप में ये काम करता है, उसको कूलेंट भी कहते हैं। अगला आता है प्रेशर वेसल। प्रेशर वेसल एक होता है जो कि स्टील का वेसल होता है जहाँ पे कि रिएक्टर कोर में होता है, मॉडरेटर कूलेंट। तो यहाँ पर प्रेशर वेसल आप ध्यान में रखिए, इसके अलावा कुछ नहीं, इसके बारे में कुछ नहीं जानने की जरूरत है। क्या है स्टीम जनरेटर। स्टीम जनरेटर का मतलब क्या होता है कि हम लोग जब न्यूक्लियर रिएक्शन करवाते हैं तो उस दौरान काफ़ी मात्रा में हीट निकलता है। उस हीट को हम लोग पानी में, उस पर हम लोग पानी मिलाते हैं। पानी मिलने की वजह से वो हीट के कारण जो है ना काफ़ी ज़्यादा स्टीम बनता है और स्टीम क्रिएट होता है, उसी स्टीम के बाद हम लोग जो है उसी स्टीम को हम लोग इस्तेमाल करते हैं और टरबाइन को घुमाते हैं, और टरबाइन को घुमाते हैं तो फिर हमारा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। ठीक है, एक हो जाता है कंटेनमेंट सिस्टम। कंटेनमेंट मतलब जो सारे सिस्टम को एक जगह जो कंटेन करके रखता है वो हो गया कंटेनमेंट सिस्टम। तो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो गया न्यूक्लियर रिएक्टर का। तो इसको भी आप कुछ कुछ ध्यान रखिएगा, fuel, moderator, control rod, coolant, pressure vessel, steam generator और कंटेनमेंट सिस्टम। तो इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा।